ताते उमा मोक्ष नहीं पायो, दशरथ भेद भक्ति मन लायो। माँ उमा को समझाते हुए भगवान शिव कहते हैं, हे देवी, राजा दशरथ ने भेद भक्ति की थी, इस कारण से उन्हें मोक्ष नहीं मिला, बल्कि ये कहें तो अधिक उचित होगा कि इस कारण से उन्होंने मोक्ष स्वीकार नहीं किया, क्योंकि सगुनोपासक मोक्ष न लेही, तिन कह राम भक्ति निज देही। माया रहित सचिदानंद घन प्रभु के सगुण रूप की जो वंदना करते हैं भक्त, ऐसे भक्त मोक्ष चाहते भी नहीं। तब श्री राम उनको अपनी निज भक्ति देते हैं। भगवान की निज भक्ति, जिसे अनन्य भक्ति भी कहा जाता है, यही है भेद भक्ति। ये भेद भक्ति उन्हीं को प्राप्त होती है जिन्हें ये भक्ति प्रभु स्वयं ही देते हैं। बाकी संसार में जो दूसरे भक्त दिखाई देते हैं, वो सारे जो भक्ति करते हैं, वो वो भक्ति करते हैं जो भक्ति वो स्वयं ही अपने माध्यम से प्रकट करते हैं या अपनी मर्जी से करते हैं। वो भेद भक्ति नहीं है। भेद भक्ति वो है जो परमात्मा की तरफ से एक भक्त को दी जाती है, एक ऐसे भक्त को दी जाती है जिसे ना मोक्ष की चाह होती है और ना ही जिसे मुक्ति की चाह होती है। दशरथ जी को यही भक्ति प्राप्त थी, भेद भक्ति, जो स्वयं भगवान ने उन्हें प्रदान की थी। इसी कारण से उन्हें मोक्ष की चाह नहीं थी और ना ही मुक्ति की। यही बात माता उमा को समझाते हुए भगवान शिव कहते हैं, ताते उमा मोक्ष नहीं पायो, दशरथ भेद भक्ति मन लायो। इस कारण से उन्हें मोक्ष प्राप्त नहीं हुआ या उन्होंने मोक्ष को स्वीकार नहीं किया। हे उमा, यही है तथ्य। और प्यारे भक्तों, इस बात को अगर कोई भी संसार का भक्त ऐसा कहता है कि दशरथ जी को मोक्ष इसलिए प्राप्त नहीं हुआ क्योंकि उन्होंने पुत्र मोह में तड़प तड़प कर अपने प्राण दिए थे, भले ही उनके पुत्र भगवान थे, परंतु उन्होंने उन्हें भगवान नहीं जाना, पुत्र जाना और उनके मोह में तड़प तड़प कर प्राण दिए, इस कारण उनकी यात्रा स्वर्ग तक सीमित रही। यदि कोई ऐसा कहता है तो इसका अर्थ यह है कि उसे तथ्य की पूरी जानकारी नहीं है। यदि ऐसा होता तो फिर भगवान श्री कृष्ण की कही हुई वह बात भी मिथ्या साबित हो जाती कि अंतकाले च मामेव स्मरण मुक्तवा कलेवरम, कि अंतकाल में जो मेरा स्मरण करता है वो मुझे को प्राप्त होता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि भगवान की वाणी सदा ही सत्य सिद्ध होती है। दशरथ जी ने भेद भक्ति की, परमात्मा से अनन्य प्रेम किया, भले ही उन्हें पुत्र रूप में किया, इस कारण से उन्होंने मोक्ष को स्वीकार नहीं किया और भगवान के साथ ही सदा रहने का उन्होंने आनंद उठाया। दशरथ जी के साथ साथ उस काल में और भी कई भक्त थे जिन्होंने भेदभक्ति यानी प्रभु की अनन्य भक्ति को किया, जिसमें महाबली हनुमान जो आज भी हैं अजर अमर गुणनिधि बलधारी, इनके साथ साथ विभीषण जी हैं, उन्होंने भी भेदभक्ति की। इनके साथ साथ लक्ष्मण जी और भरत और भी कई हैं जिन्होंने उस युग में भेदभक्ति की। परंतु रामचरित मानस में भेदभक्ति के लिए जिन तीन नामों का जिक्र है उनमें राजा दशरथ हैं और दूसरे हैं सरभंग मुनि और तीसरे स्वयं भक्त शिरोमणि काक भूषुंड जी, जिन्हें भेदभक्ति का वरदान प्राप्त होता है ना, वे लीन नहीं होते परमात्मा में, बल्कि वो सशरीर, यानी ये शरीर, ये पंचभौतिक शरीर तो छूट जाता है, परंतु उन्हें दिव्य शरीर प्राप्त होता है और उस दिव्य शरीर के साथ वे प्रभु के सानिध्य में उनके धाम में निवास करते हैं, चारों प्रकार की मुक्तियों का आनंद उठाते हुए। तो सरभंग मुनि जो प्रभु में लीन नहीं हुए, बल्कि उन्होंने स्वयं योगाग्नि से अपने इस पंचभौतिक शरीर को जलाया और भगवान के परम धाम वैकुंठ के लिए यहां से प्रस्थान कर लिया। रामचरित मानस के अरण्य कांड में इसका वर्णन है। ताते मुनि हरि लीन न भयऊ, प्रथम ही भेदभक्ति बर लयऊ। वे मुनि शरभंग प्रभु में लीन नहीं हुए, क्योंकि उन्होंने पहले ही भेदभक्ति का वरदान प्राप्त कर लिया। आपको अच्छी तरह से याद होगा, रामचरित मानस रामायण में भी रामानंद सागर जी की ये सीन दिखाया गया है। इंद्र लेने आए उन्हें, परंतु इंद्र के साथ जाने से उन्होंने इनकार कर दिया। दरअसल महामुनि अत्रि के आश्रम से विदा लेकर भगवान श्री राम जी मैया सीता और भाई लक्ष्मण के साथ आगे बढ़े। वन के विभिन्न संकटों को पार करते हुए, मार्ग के कांटों को हटाते हुए, राक्षस आदि कांटों को हटाते हुए वे महामुनि सरभंग के आश्रम में पहुंचे। महामुनि सरभंग ने उन्हें देखा और अत्यंत ही प्रसन्न हो गए। कहने लगे, हे नाथ, मैं तो ब्रह्मलोक को जा रहा था, परंतु तभी मुझे पता चला कि आप वनों में दर्शन देने के लिए आ रहे हैं ऋषियों को, और मैं आपके दर्शनों के लिए यहाँ पर रुक गया। हे कमल नयन, मुझे आपके दर्शन अत्यंत प्रिय हैं। हे भक्तों के नयनों को सुख देने वाले, मैं तो तभी से आपकी प्रतीक्षा कर रहा हूं जब से मुझे पता चला कि आप वनों में आवेंगे, परंतु यहां आकर आपने कोई एहसान नहीं किया है। भक्त कह रहे हैं भगवान से, यहां आकर आपने कोई एहसान नहीं किया है, क्योंकि ऐसा करके तो आपने अपने ही प्रण की, अपने ही वचन की रक्षा की है। भगवान का वचन है ना कि वो भक्त को दर्शन देने के लिए जहां भक्त चाहेगा वहां पहुंचेंगे, परंतु आपके दर्शन प्राप्त करके मुझे असीम प्रसन्नता का अनुभव हो रहा है और मैं मैं आपके इन चरण कमलों का स्पर्श करना चाहता हूं। यद्यपि मैं तमाम साधनों से हीन हूं, मेरे पास कोई भी साधन नहीं है, परंतु फिर भी मैंने जो कुछ भी किया, यज्ञ, जप, तप, संयम, वो सब कुछ आपको समर्पित किया और बदले में बदले में आपकी अनन्य भक्ति, आपकी भेदभक्ति प्राप्त की है। हे प्रभु, आप यहां तब तक ठहरिए जब तक मैं चिता बनाकर अपने आप को उसके सुपुर्द ना कर दूं और आपके परम धाम को प्राप्त ना कर लूं, जिसके बारे में बड़े-बड़े विज्ञानी भी नहीं जानते। आप मेरे हृदय में मैया सीता और भाई लक्ष्मण सहित विश्राम कीजिए और अस कही जोग अगन तनु जारा, राम कृपा वैकुंठ सिधारा। महामुनि शरभंग ने ऐसा कहकर अपने शरीर को अग्नि के हवाले कर दिया और स्वयं वैकुंठ को सिधार गए प्रभु की कृपा से। ताते मुनि हरि लीन ना भयऊ, प्रथम भेदभक्ति बर हूं। इसलिए मुनि लीन नहीं हुए प्रभु में, क्योंकि उन्होंने पहले ही भेदभक्ति का वरदान प्राप्त कर लिया था। और काकभूषण जी, ताते नास ना होई दास कर, भेदभक्ति बाण ही विहंग बर। हे पक्षीराज गरुड़ जी, भक्त का कभी नाश नहीं होता। इस कारण क्योंकि वो कारण है भेदभक्ति। भेदभक्ति जो भक्त करता है, अनन्य भक्ति जिस भक्त के हृदय में निवास करती है, उसका कभी नाश नहीं होता। ये शरीर छूटने पर भी वो प्रभु के परम धाम में जाकर के अजर अमर रहता है, वो कभी प्रभु में लीन नहीं होता और सदा ही वो आनंद में रहता है। प्रभु के साथ, प्रभु के सानिध्य में चारों प्रकार की मुक्तियों का आनंद उठाता हुआ। तो ये चारों प्रकार की मुक्तियां कौन सी हैं, आप जानना चाहेंगे तो अगले वीडियो का इंतजार कीजिए कि प्रभु के नित्य धाम में वो भक्त कौन सी चारों प्रकार की मुक्ति का आनंद उठाता है और वो मिलती कैसे हैं। वो मिलती हैं भेदभक्ति के कारण। तो यहां पर इन्हीं शब्दों के साथ इस वीडियो का पटाक्षेप करते हैं। अगले वीडियो में मुक्तियों के बारे में जानेंगे। वीडियो यदि अच्छा लग रहा है ना तो आप इसे कमेंट करके बताइएगा जरूर और शेयर अभी कर दीजिए। चैनल पर यदि नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। अभी सब्सक्राइब कर दीजिएगा अभी।